नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। तो तुला राशि वालों, आपके पैरों का सबसे बड़ा कांटा है यह एक व्यक्ति आने वाले अगले 24 घंटे में आपका जीना हराम कर देगा। दोस्तों, कोई महामूर्खी होगा जो मेरी बातों को मजाक समझेगी और आज का इस वीडियो को पूरा नहीं दिखेगा, क्योंकि दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको आपके सबसे बड़े दुश्मन का नाम बताने वाले हैं जिसने पिछले सात सालों से आपका जीना हराम कर रखा है। इसीलिए आपसे निवेदन करूंगा, आप अंत तक वीडियो देखिएगा ताकि आपको सारी बात सही से समझ आ सके। शुरुआत करने से पहले भगवान श्री कृष्ण के भक्त इस वीडियो को लाइक कर कर कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखें। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि सफलता की बाढ़ आप सभी के जीवन काल में आने वाली है और जो भी शत्रु आपको देखकर बहुत ही ज्यादा हंसते थे, जो भी शत्रु आपको देखकर बहुत ही ज्यादा जलते थे, और दोस्तों यश में आपकी सफलताओं को देखकर वो जलजल कर ही मर जाएंगे। जी हां दोस्तों, उनके जनकाल में इस प्रकार की स्थिति बनने वाली है कि दोस्तों वे लोग अपने आप को बिल्कुल ही सदमे में पाएंगे। जी हां दोस्तों, और जो आपके ऊपर हंसते थे दोस्तों, उनका यश में बहुत ही बुरा हाल होने वाले हैं। जी हां दोस्तों, बस हम आपको यही बात कहना चाहेंगे कि आपको अब कुछ भी नहीं करना है, उन लोगों को बिल्कुल भी उनके बारे में नहीं बोलना है, ना ही उनका शब्द अपने मुंह पर लाना है। बस दोस्तों, आपको अपने जकाल में कार्य करने हैं। जो भी सफलताएं आपको ईश्वर दे रहा है, जो भी सफलताएं भगवान श्री राम आप सभी को दे रहे हैं दोस्तों, उन्हें आपको बस लेना है और अपने जनकाल में आगे बढ़ना है। दोस्तों, यकीन मानिए, आने वाले 48 घंटों का समय आप सभी के जनकाल में खुशियों की हरियाली होने वाली है। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि दोस्तों अगले 48 घंटों के अंदर आप सबको अपने युन काल में कुछ महत्वपूर्ण उपायों को भी करना चाहिए, जिनसे दोस्तों आप सब का जो भी समय है वह बिल्कुल ही शक्तिशाली समय बन जाएगा और यश में जो भी आपके विपरीत ग्रह है वो भी आपको शुभ फल देंगे। दोस्तों, ऐसे में आपको कौन से महत्वपूर्ण उपायों को करना चाहिए जिनसे दोस्तों आपको अपने घर की सभी समस्याओं से मुक्ति मिले और घर में जो भी बरकत है, घर में जो भी आपके कार्य हैं, वे बिल्कुल ही संपन्न हो जाएं। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि सबसे पहला उपाय आपको अपने जनकाल में यह करना है कि दोस्तों आप सभी के जनकाल में ऐसा होता ही रहता है कि पेशा आपके नकाल में टिकता ही नहीं है। जी हां दोस्तों, आपकी राशि के बहुत सारे जातक इस बात को लेकर परेशान है कि दोस्तों आप पैसा कमाते हैं, ऐसा बात नहीं है कि आप पैसा नहीं कमाते हैं। दोस्तों, आपने अपने नकाल में बहुत सारा पैसा कमाए हैं, लेकिन दोस्तों, आपका पैसा कमाया हुआ रुक नहीं पाता है। जी हाँ दोस्तों, आप इतना मेहनत करते हैं, इतना संघर्ष करते हैं, और दोस्तों, वह पैसा आपके पास नहीं टिकता है। कोई ना कोई विघ्न बाधाओं में वह पैसा खर्च हो ही जाता है। तो दोस्तों, इनके लिए आपको कौन से उपाय अगले 48 घंटों के अंदर करना चाहिए, जिनसे कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद शीघ्र प्राप्त हो और सभी पेश आपके पास रहे। जी दोस्तों, धन आप सभी के घर में रुक जाए। तो दोस्तों, ऐसे आपको क्या करना है? जी हां दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि आपके आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए यह सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण उपाय है। जी हां दोस्तों, बहुत ज्यादा कर्जा हो गया है या फिर व्यापार आपका नहीं चल रहा हो तो दोस्तों आपको एक चमकीला लाल कपड़ा लेना है, उसे बव कर उस पर लाल चंदन का टुकड़ा, लाल गुलाब के फूल, रोली तथा 48 पैसे रखें। दोस्तों, फिर उस कपड़े में सारे सामान को बांधकर पोटली नुमा बनाकर अपने घर में जो तिजोरी है या फिर गले हैं उनमें रख लें। दोस्तों, इससे आप एस भी के जो भी कार्य अटके हैं वे सारे काम बनेंगे और जो भी पेश आपके घर में आते हैं जो किसी ना किसी विघ्न बधाई में खर्च हो ही जाते हैं, चाहे आप कितना भी चाहते कि पेशा इनको हम रखेंगे, उपशा नहीं रुकता है दोस्तों। अब आपके जीवन काल में शुभ आय को करने से धन जरूर ही रुकेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी के घर में माता लक्ष्मी का वास होगा। दोस्तों, आज व्यवसाय में सुधार करने होंगे। व्यवस्था और कार्यक्षमता बेहतर करने के लिए स्टाफ को ट्रेनिंग देने की जरूरत है। कोई यात्रा संबंधी भी प्रोग्राम बन सकता है। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को अपने कार्यों के लिए उचित योगदान देने से उच्चाधिकारियों से सराहना होगी। पति पत्नी के बीच चल रहे मनमुटाव का जल्दी ही समाधान मिलेगा और आपसी संबंध ज्यादा मधुर भी हो जाएंगे। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आपको अपने स्वास्थ्य और दिनचर्या के प्रति सजग रहना होगा। अगर कोई परिवर्तन संबंधी मामला अटका हुआ है तो आज हल हो सकता है। घर में कोई धार्मिक गतिविधि होने से सकारात्मक वातावरण बना रहेगा। किसी खास रिश्तेदार से आपको उपहार प्राप्त होगा। किसी बहुमूल्य वस्तु की खरीदारी भी संभव है। दोपहर बाद परिस्थितियां विपरीत हो सकती हैं, धैर्य बनाए रखें। कोई दुखद समाचार मिलने से मन में उदासी रहेगी। इस समय सबसे महत्वपूर्ण यह ध्यान रखने की जरूरत है कि जल्दबाजी में किसी भी काम को अंजाम ना दें। अगर व्यवसाय में किसी कार्य को लेकर योजना चल रही है तो तुरंत उसे क्रियान्वित करें। महिलाएं अपने व्यवसाय में विशेष रूप से सफल रहेंगी। अपने कर्मचारियों के साथ सहयोगात्मक व्यवहार रखने से उनका कार्यों के लिए समर्पण बना रहेगा।
अपने महत्वपूर्ण कार्यों में जीवन साथी और परिवारजनों का सहयोग अवश्य लें। निश्चित ही आपको उचित सलाह मिलेगी। प्रेम प्रसंगों में मधुरता बढ़ेगी। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ब्लड प्रेशर और डायबिटीज से संबंधित नियमित जांच करवाएं। इलाज के लिए लापरवाही न बरते, आपकी वाणी अच्छी रहेगी। किसी भी समस्या का समाधान आसानी से निकाल लेंगे। नए संबंध स्थापित होंगे जो कि लंबे समय तक तक बने रहेंगे। विदेशी मामलों से धन लाभ और पारिवारिक मामलों में सफलता मिलेगी। बच्चों का प्रदर्शन अच्छा रहेगा। युवाओं को भविष्य की मेहनत के सकारात्मक नतीजे मिलने शुरू हो जाएंगे। धन संबंधी मामलों में रिस्क लेने से नुकसान हो सकता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। विरोधी आपके खिलाफ षड्यंत्र बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन सफल नहीं हो पाएंगे। कंपटीशन एग्जाम दे रहे हैं तो कोशिशों में कमी न आने दें, निश्चित सफलता मिलेगी। अगस्त और सितंबर थोड़ा कठिन रहेगा। इनमें अचानक धन संबंधी और पारिवारिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। पैतृक संपत्ति को लेकर कोई मामला कोर्ट में चल रहा है और उसे आपसी सती से सुलझाए तो जल्दी सुलझे आर्थिक मामलों में कोशिश करने से सफलता मिलेगी। इनकम बढ़ने के भी योग हैं। उधार या रुका हुआ पैसा मिलने की भी संभावना है। नौकरी और बिजनेस की यात्राएं करनी पड़ेंगी। यह यात्राएं फलदायी भी होंगी। विदेशी कंपनियों में नौकरी की कोशिश कर रहे लोगों का इंतजार खत्म होगा। नौकरी बदलने की प्लानिंग है तो उसमें भी सफलता मिल सकती है। सिर्फ कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में समस्याएं हो सकती हैं। शेयर मार्केट और निवेश में फायदा होने के योग हैं। वर्किंग महिलाएं तरक्की को लेकर संतुष्ट रहेंगी। पारिवारिक माहौल खुशनुमा रहेगा। परिवार में कोई भी शुभ काम पूरा हो सकता है। पति पत्नी के रिश्तों में अलगाव की स्थिति बन रही है तो उसे सुधारने में आपको ही विशेष कोशिश करनी होगी। प्रेम संबंधों के लिए लिहाज से भी थोड़ा कठिन समय रह सकता है। कोई भी फैसला लेने में जल्दबाजी ना करें। पूरे साल इंडाइजेशन और एसिडिटी जैसी समस्या हो सकती है। मौसमी बीमारियों से भी बचकर रहे। जीवन साथी की सेहत को लेकर घर की देखभाल में एक्स्ट्रा समय देना पड़ सकता है। आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन बीच बीच में उलझने भी आ सकती है। डिसिप्लिन से रहेंगे तो आपके कामों को किस्मत का साथ भी मिल सकता है। पारिवारिक संपत्ति को मामला कोर्ट में चल रहा है तो उसे आपसी सहमति से सुलझाने की कोशिश करें। सफलता मिल सकती है। रुके हुए काम आसानी से बनने लगेंगे। आत्मविश्वास बढ़ेगा, आपके कांटेक्ट बढ़ेंगे। महत्वपूर्ण लोगों के साथ बराबरी के संबंध बनेंगे। आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। जो लोग सामाजिक या राजनैतिक क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए भी समय अच्छा है।
परिवार में किसी पुराने मसले को लेकर तनाव हो सकता है। आसान रास्तों से जल्दी सफलता पाने के चक्कर में किसी भी गैर कानूनी काम में दिलचस्पी ना ले। पैतृक संपत्ति से जुड़े विवादों को सुलझाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन उसके नतीजे अनुकूल ही रहेंगे। कामकाज को लेकर यात्राएं होंगी, इनमें व्यस्तता तो रहेगी लेकिन फायदा कम होगा। बिजनेस में काम ज्यादा रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों को ट्रांसफर अनचाही जगह हो सकता है। जो लोग बिजनेस में हैं उन्हें अपने काम पर ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। नौकरी की तलाश या बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो सफलता मिलेगी। मौजूदा नौकरी में भी आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। जमीन जायदाद, वाहन खरीदने का योग है। बिजनेस या प्रॉपर्टी संबंधी कोई मामला कोर्ट में चल रहा है तो उसका फैसला भी आपके फेवर में होगा। परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। परिवार में शादी होने या बच्चे के जन्म की खबर मिल सकती है। निजी यात्राएं तो होंगी। परिवार वालों के साथ धार्मिक जगहों पर जाने का मौका मिलेगा। प्रेम संबंधों में चल रही गलत फहमियां दूर होंगी। सेहत के नजरिए से यह साल सामान्य रहेगा। ब्लड प्रेशर, डायबिटीज की समस्या है तो लापरवाही न करें। नियमित जांच करवाते रहे और इलाज ले। महिलाएं खास तौर से अपनी सेहत के लिए सावधान रहे। किसी तरह का इफ होने की भी आशंका है। भाई बहनों के साथ मनमुटाव चल रहा है तो संबंधों में मिठास आ जाएगी। विदेश जाने की कोशिश कर रहे लोगों की रुकावटें दूर हो सकती हैं। धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं। कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं तो किसी खास इंसान के जरिए सफलता मिलने की संभावना है। सफलता पाने के लिए पूरे साल ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। आपके प्रतिद्वंद्वी हारेंगे, लेकिन आपकी समस्याएं बढ़ा भी देंगे। जमीन जायदाद से जुड़े मामलों में मेहनत के साथ सफलता मिलेगी। कागजी कामों में खासतौर से सावधानी रखें। दोस्तों, आज नौकरी पेशा व्यक्ति अपने काम को बखूबी अंजाम दे पाएंगे। अधिक व्यस्तता की वजह से स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है। काम के साथ साथ अपनी देखभाल करना भी आवश्यक है। किसी निकट संबंधी की तरफ से कोई खुशखबरी मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। हर बात को गहराई से समझना और उस पर अमल करना आपका विशेष गुण रहेगा। सिर्फ धैर्य और शांतिपूर्ण तरीके से अपने कार्यों को अंजाम देते जाए। भले ही आपको इस समय यह सही ना लग रहा हो, आपकी शारीरिक सेहत तो अच्छी ही है, लेकिन आपकी मानसिक सेहत को अच्छा नहीं कहा जा सकता। करियर के मामले में आपने अपनी क्षमता से अधिक जिम्मेदारियां ले ली हैं और इसके नतीजे के रूप में आपका मानसिक तनाव बड़ा हट रहा है। आपको तुरंत इसका समाधान खोजना होगा। अपना वॉक लोड कम करें और रिलैक्स की कुछ तकनीक अपनाएं। डिटॉक्स करने वाली डाइट से भी आपको मदद मिलेगी।
आज का दिन अन्य एवं दूसरे मौके के लिए उपयुक्त है। जिन लोगों ने आपके साथ अच्छी तरह से व्यवहार नहीं किया है, वे लोग आपसे मिलने या सलाह लेने आ सकते हैं। आज का दिन नए सिरे से अपनी दोस्ती और प्रेम को मजबूत करने का समय है। आज का दिन माफी प्रदान करने, गलतियां भूलने और बेकार की चीजों पर पानी डालने का समय है। दूसरी ओर आप भी किसी ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं। यह समय पुरानी बातों को भूलकर एक नए सिरे से शुरुआत करने का समय है। ग्रहों की स्थिति में परिवर्तन के कारण एक नई ऊर्जा का संचार आप में हो सकता है। आप जीवंत महसूस करेंगे। आप में अधिक से अधिक काम लेने की इच्छा आप में प्रबल होगी और तब भी आप खुश रहेंगे। इससे पता चलता है कि चीजें सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ दिए रही है। लेकिन इस उत्साह में अपने स्वास्थ्य को नजरअंदाज न करें। एक स्वस्थ मन एक स्वस्थ शरीर में रहता है। किसी पुराने दोस्त या परिवार के साथ बाहर घूमने जाने या बातचीत का आनंद लें। आपको अपने काम के लिए उन्हीं तरीकों पर भरोसा करना चाहिए जो आपके लिए पिछले समय में लाभकारी रहे हैं। आज कोई नया प्रयोग शुरू करना ठीक नहीं होगा। अगर आप कोई नौकरी या कोई परियोजना हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, तब पारंपरिक तरीकों से ही कोशिश करें। अपने विचारों और योजनाओं की अच्छे से मार्केटिंग करें, सफलता जरूर मिलेगी। हर रोज एक कप कॉफी आपके दिल के लिए बहुत अच्छी है। मुलेठी की चाय भी फायदेमंद रहेगी, इससे आपके पेट की स्थिति भी ठीक रहेगी। अगर आप पे पदार्थों जैसे चाय, कॉफी आदि की मात्रा बढ़ाते हो तो आपको पानी की मात्रा भी बढ़ानी चाहिए। आपके शरीर के सभी अंग सुचारू रूप से काम करें। इसके लिए अगर रोज ना हो सके तो सप्ताह में एक दिन योग के लिए जरूर रखें। दोस्तों, अब समय आ चुका है, उपायों की जरा ध्यानपूर्वक सुनिए। दोस्तों, दूर हवन कराने से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। हवन की विभूति से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। आप हवन की भस्म को घर या दुकान के चारों ओर छिड़क, इससे नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और यह नजर दोष के लिए भी प्रभावी है। नजर दोष उतारने के लिए हवन की भस्म को भी प्रभावी माना जाता है। दोस्तों, यह उपाय छोटा है, लेकिन यह बहुत ही चमत्कारी है। अगर इस तरह की समस्याएं आपके जीवन में आती रहती हैं, आज का दिन आपके लिए भाग दौड़ भरा रहने वाला है। आपके बिजनेस में उथल-पुथल बनी रहेगी, लेकिन आप यदि किसी डील को लेकर लंबे समय से परेशान चल रहे थे तो वह भी फाइनल होते होते रह सकती है, जिसके कारण आपके मन में निराशा बनी रहेगी। आप कोई बड़ा जोखिम उठाने से बचे और छोटे बच्चों के लिए आप कुछ खाने पीने की चीज लेकर आ सकते हैं। दान धर्म के कार्य में भी आपकी पूरी रुचि रहेगी। आप भाई बहनों से पारिवारिक समस्याओं को लेकर बातचीत कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बहुत ही सूझबूझ दिखाकर आगे बढ़ाने के लिए रहेगा।
आप अपनी अच्छी सोच का कार्य क्षेत्र में लाभ उठाएंगे, इसलिए अपने मन में नकारात्मक विचारों को ना रखें। आप किसी गलत काम के लिए हाँ में हाँ ना मिलाए, नहीं तो बाद में आप उसमें फंस सकते हैं। आपका कोई लंबे समय से रुका हुआ काम आपके लिए समस्या बन सकता है, जिसके लिए आपको अत्यधिक मेहनत करनी होगी, उसके बाद ही वह पूरा हो सकता है। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए तरक्की दिलाने वाला रहेगा। आपको अपने करियर में एक अच्छा उछाल देखने को मिलेगा। कार्य क्षेत्र में आप अपने कामों को दूसरे पर न डालें, नहीं तो उसमें कोई गलती हो सकती है। राजनीतिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी बड़े नेता से मिलने का मौका मिलेगा और आपके जन समर्थन में भी इजाफा होगा। संतान को नौकरी के लिए घर से दूर जाना पड़ सकता है। विद्यार्थी अपनी शिक्षा में आ रही समस्याओं के कारण थोड़ा परेशान रहेंगे। आज का दिन आपके लिए उत्तम संपत्ति के संकेत दे रहा है। आपका किसी नई संपत्ति को खरीदने का सपना पूरा होगा। संतान को दी गई जिम्मेदारियों में डील हो सकती है, जिसके बाद आप उनसे नाराज हो सकते हैं। जो लोग प्रेम जीवन जी रहे हैं, वह साथी को परिवार के सदस्यों से मिलवा सकते हैं। आप इधर उधर के कामों को लेकर भाग दौड़ में लगे रहेंगे। इसके कारण आपको थकान का अनुभव होगा। आपको अपने व्यवसाय में बदलाव करने से बचना होगा, नहीं तो इसका सीधा असर आपकी आर्थिक स्थिति पर पड़ सकता है। आप किसी अजनबी पर भरोसा न करें। आज का दिन आपके लिए शीघ्रगामी वाहनों के प्रयोग से सावधानी बरतने के लिए रहेगा। आपको किसी यात्रा पर जाते समय वाहन बहुत ही सावधानी से चलना होगा। कार्य क्षेत्र में आप यदि कोई डील फाइनल करेंगे तो उसमें पूरी लिखा पढ़ी करके करें, नहीं तो आपके साथ कोई धोखा हो सकता है।